दोस्तों welcome to my channel civil field engineer. दोस्तों यहाँ पर आपको इस वीडियो में दिख रहा है, यहाँ पे kerb बनाई जा रही है और ये जो kerb है इसको kerb सेंसर मशीन से बनाया जा रहा है। ठीक है, ये kerb जो है ये आई टाइप kerb है। वैसे तो kerb कई टाइप की होती है, जैसे Mountable Kerb होगी, सेमी बैरियर टाइप kerb होगी, बैरियर टाइप kerb होगी। तो ये जो मेरी kerb है ये बैरियर टाइप kerb है, जिसको हम आई kerb भी बोलते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा इसकी क्वांटिटी कैसे निकालनी है, लेकिन क्वांटिटी निकालने से पहले आपको kerb के साइज़ का पता होना चाहिए। अभी जैसे ये जो मेरी kerb है इसका जो साइज़ है, नीचे से इसकी विड्थ है डेढ़ सौ एम एम, इसकी टॉप विड्थ है हंड्रेड एम एम और इसकी जो हाइट है ये है तीन सौ एम एम। अगर मैं बात करूं इसकी स्टैंडर्ड हाइट की, इसकी स्टैंडर्ड हाइट जो रहती है वो तीन सौ से चार सौ एम एम के बीच में रहती है। अब मैं आपको बताता हूँ आपको इसकी कंक्रीट की क्वांटिटी कैसे निकालनी है। मान लीजिए आपको सौ रनिंग मीटर kerb की क्वांटिटी निकालनी है। मैं क्या करता हूँ, हंड्रेड को मान लेता हूँ, जो हंड्रेड विड्थ है इसको मान लेता हूँ ए, और वन फिफ्टी एम एम को मान लेता हूँ बी। तो इसमें फार्मूला लगा लो, A plus B divide by two. ठीक है, ए मेरा हंड्रेड हो गया, बी मेरा वन फिफ्टी हो गया, डिवाइड बाई टू किया, मेरा आ गया वन ट्वेंटी फाइव एम एम। मतलब इसकी जो मेरी एवरेज आई है एक सौ पच्चीस एम एम। ये जो एक सौ पच्चीस एम एम आया ये मेरी एवरेज विड्थ आ गई है। अब क्या करना है, मुझे कैलकुलेट कर देना है। सौ मीटर की मेरी kerb होगी गुना एक सौ पच्चीस मेरी विड्थ है, इसको मीटर में कन्वर्ट करके लिख दिया है। तीन सौ मेरी हाइट है, इसको भी मीटर में कन्वर्ट करके लिख दिया है। सबको कैलकुलेट किया है, मेरा आ गया three point seven five M cube. मतलब सौ मीटर kerb में three point seven five M cube मेरी कंक्रीट लगेगी। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों ऐसे ही इसकी kerb की क्वांटिटी निकाली जाती है। ये आई टाइप kerb है, ठीक है, जिसको हम बैरियर टाइप kerb बोलते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है दोस्तों लाइक और शेयर जरूर करें।